Hello friends, welcome back to Amisha cake and cooking. Friends, बारिश का मौसम है और बारिश के मौसम में vada pav खाने का मज़ा ही कुछ और है। फ्रेंड्स, पर्सनली मुझे vada pav खाना बहुत ही पसंद है और मैंने तो मुंबई के vada pav बहुत खाए हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं मुंबई के Street style vada pav और वहाँ की लाल चटनी बहुत फेमस होती है, उसकी रेसिपी मैं शेयर करूँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लाल चटनी और हरी वाली चटनी बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन में हाफ कप मूंगफली के दाने लिए हैं, इसे हम अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद हम इसे इस तरह से एक प्लेट में निकाल के ठंडा करके इसके छिलके निकाल लेंगे। उसी पैन में मैंने आधे कप से भी कम तिल लिए हैं, सफ़ेद तिल, उसे भी हम हल्का सा भून लेंगे। इसे भी हम एक प्लेट में ठंडा कर लेंगे। सबसे पहले हम लाल चटनी बना रहे हैं और यहाँ पे मैंने आधे कप से ज़्यादा डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। इसे भी हम हल्का सा पैन में भून लेंगे। गैस की फ्लेम आपको स्लो रखनी है। इसे भी हम ठंडा करेंगे और साइड में एक प्लेट में निकाल लेंगे। सभी चीज़ें ठंडी होने के बाद यहाँ पे मैंने एक मिक्सी का जार लिया है और सबसे पहले हम इसमें 10 से 12 लहसुन की कलियाँ लेंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। अब हम इसमें मूंगफली के दाने ऐड करेंगे। और सफ़ेद तिल और डेसिकेटेड कोकोनट भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। सभी चीज़ों को आपको ठंडा कर लेना है। और यहाँ पे मैंने 2 बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ली है और एक छोटी चम्मच हम तीखी वाली मिर्च लेंगे और नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और इसे इस तरह से पल्स मोड पर पीस लेना है, ग्राइंड कर लेना है। दरदरी रखनी है हमें इस तरह से। इसे हम बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पे हमारी ऑथेंटिक लाल चटनी तैयार है। आप इसे सब्जी में या पराठे के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही tasty लगती है। तो चलिए अब हम हरी वाली चटनी बना लेते हैं। तो हरी चटनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने फिर से एक मिक्सिंग जार लिया है। इसमें हम मूंगफली के दाने डालेंगे, चार से पाँच हम हरी मिर्च डालेंगे और तीन से चार लहसुन की कलियाँ डालेंगे। मुट्ठी भर हम हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया हमें इस तरह से डंडियों के साथ लेना है और आधी छोटी चम्मच हम जीरा डालेंगे और नमक स्वाद अनुसार डालना है और एक नींबू का रस डालेंगे और ठंडा पानी डालकर हम सभी चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे और इस तरह से हमें हरी वाली चटनी थोड़ी सी थिक रखनी है। अब हम अपना batter बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो cup बेसन लिया है। बेसन आपको बारीक लेना है। नमक स्वाद अनुसार डालेंगे और वन फोर्थ क्वार्टर चम्मच हम हल्दी डालेंगे, आधी चम्मच हम लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर स्मूथ सा batter बना लेंगे। batter की कंसिस्टेंसी आपको कुछ इस तरह की रखनी है, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारे batter की होनी चाहिए। अब हम इसे साइड में रखेंगे और आलू के मसाले की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे आलू के मसाले के लिए हम एक पेस्ट बनाएँगे। तो ग्राइंडिंग के जार में मैंने तीन से चार हरी मिर्च ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा और पंद्रह से सोलह कलियाँ लहसुन की ली है। इस तरह से हमें दरदरा पेस्ट तैयार कर लेना है। यहाँ पे मैंने दस आलू को उबाल कर इसे छील कर इस तरह से तैयार कर लिया है। अब हम स्मैशर से इसे हल्का हल्का हमें स्मैश करना है, पूरी तरह स्मैश नहीं करना है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। आधी छोटी चम्मच हम हल्दी डालेंगे, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च डालेंगे और आधी छोटी चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे और नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। अब हम एक कढ़ाई में दो चम्मच हम तेल लेंगे, दो बड़ी चम्मच हमें तेल लेना है। इसमें हम मस्टर्ड सीड्स डालेंगे, वो तड़कने लगे तब हम आधी छोटी चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग और नीम के पत्तियाँ डालेंगे और हमने जो पेस्ट रेडी की थी उसे हल्का सा हमें स्लो फ्लेम पर भून लेना है। अब हमारा जो आलू का मसाला हमने तैयार किया था उसे हम इसमें डाल देंगे और सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे और कुछ हरा धनिया डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा आलू का मसाला ठंडा होने के बाद हम इस तरह से छोटे-छोटे पोर्शन लेकर वड़े तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने सभी वड़ों को तैयार कर लिया है।
अब हम batter में आधी छोटी चम्मच हम सोडा डालेंगे, baking soda, और छोटा चम्मच हम गरम तेल डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा batter फ्लफ़ी हो गया है। एक कढ़ाई में मैंने तेल को गरम होने रखा था और हम सभी वड़ों को इस तरह से एक एक कर कर batter में डिप करेंगे और पूरी तरह से हमें वड़े को इस तरह से कोट करना है और एक्स्ट्रा batter को ड्रिप आउट होने देना है और इस तरह से हम गरम तेल में इस वड़े को फ्राई कर लेंगे। सेम प्रोसेस से हम सभी वड़ों को फ्राई कर लेंगे। हल्का golden brown colour हमें इसमें लाना है। आप देख सकते हैं हमारे सभी वड़े अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इस तरह का कलर होना चाहिए। हमारे सभी वड़े फ्राई होकर तैयार हो गए हैं। लाल चटनी तैयार है, हरी वाली चटनी तैयार है। अब हम पाव को बीच में से इस तरह से कट कर कर vada pav को असेंबल करेंगे। एक साइड हमें हरी चटनी लगानी है और दूसरी तरफ हम लाल चटनी इस तरह से लगाएंगे और बीच में हम वड़ा रखेंगे। फ्रेंड्स, हमारे Mumbai Street style vada pav तैयार है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से घर पर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही tasty बनते हैं। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। आज की रेसिपी आपको अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने friends and family के साथ शेयर करें और ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। Thank you for watching. Bye bye.